Hello everyone, welcome back to Select IAS। दोस्तों, आप सभी का Geography के घटना चक्र की सीरीज़ में स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम Geography के घटना चक्र को डिस्कस कर रहे हैं। ये आपके Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आपको इस घटना चक्र की सभी क्लासेस को काफ़ी अच्छे से फॉलो करना है और लर्न करते हुए चलना है। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं दक्षिण एवं मध्य भारत की पर्वत श्रेणियां एवं पहाड़ियां। तो आज की वीडियो में ये टॉपिक आपका कंप्लीटली काफ़ी अच्छे से कवर हो जाएगा। इस टॉपिक से प्रीवियस ईयर में जितना भी क्वेश्चंस आपसे पूछा गया है और यहाँ से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आपके Exam में पूछे जाते हैं, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। तो आज की वीडियो में इसे हम कंप्लीटली डिस्कस करने वाले हैं, आपको पूरी वीडियो को देखना है और ध्यान से समझना है। तो अभी आपके Exam का काफ़ी कम टाइम बचा हुआ है, लेकिन जितना भी टाइम है पर्याप्त है। आपको अच्छे से पढ़ाई करनी है, मेहनत करते रहनी है। देखिए, अभी आपके काफ़ी सारे एग्जाम्स आने वाले हैं, जल्द ही आने वाले हैं। आपका 17 मार्च को UPPCS का Exam होने जा रहा है। इसके अलावा 11 फरवरी को आपका RO ARO का Exam होने वाला है। तो ये काफ़ी मेन Exam है। इसके अलावा BPSC के भी काफ़ी सारे Exam हैं। तो आप जिस भी Exam की तैयारी कर रहे होंगे, ये सीरीज़ आपके सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगी, इसीलिए आपको Geography को काफ़ी अच्छे से कवर करना है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आप सभी जानते हैं कि आज की वीडियो में हम दक्षिण एवं मध्य भारत की पर्वत श्रेणियां और पहाड़ियों को अच्छे से कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला कौन सी है? आपको बताना है सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला कौन सी है। हिमालय, अरावली, विंध्य या सतपुड़ा। इसका सही आंसर आपका ऑप्शन बी है, अरावली। आपको याद रखना है अरावली सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है। देखिए, इसे आप डिटेल में भी यहाँ पर देख सकते हैं। अरावली श्रेणी गुजरात के पालनपुर से होकर राजस्थान एवं हरियाणा से होकर दिल्ली तक लगभग 800 किलोमीटर की लंबाई में फैली है। इसका निर्माण प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ था, जो 600 से 570 मिलियन वर्ष पूर्व का माना जाता है। यह भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है, जबकि विश्व की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है। इसकी सर्वोच्च चोटी गुरु शिखर 1722 मीटर है। तो आप यहाँ पर ये चीज़ देख सकते हैं कि इसकी सर्वोच्च चोटी कौन सी है, तो इसकी सर्वोच्च चोटी गुरु शिखर है, जो कि 1722 मीटर ऊंची है। ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन है आपके सामने, भारत के निम्नलिखित पर्वत प्रणालियों में से कौन सबसे पुरानी है? सही आंसर आप सभी को पता है, ऑप्शन ए अरावली। तीसरा क्वेश्चन है आपके सामने, अधोलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला भारत में प्राचीनतम है? सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा।
फोर्थ क्वेश्चन है, अरावली श्रेणियां किस राज्य में स्थित है? तो इस प्रकार से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो अरावली श्रेणी किस राज्य में स्थित है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए है राजस्थान। आपको याद रखना है, अरावली श्रेणी आपकी राजस्थान राज्य में स्थित है। फिफ्थ क्वेश्चन है आपका, भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रेणी है। सही आंसर ऑप्शन ए होगा अरावली। देखिए अभी तक आपने देखा कि ये क्वेश्चन आपसे बार बार रिपीट करके पूछा जा रहा है, तो ये क्वेश्चन आपसे अक्सर Exam में पूछा जाता है। छठा क्वेश्चन है आपका, अरावली श्रेणियों की अनुमानित आयु क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा 570 मिलियन वर्ष अरावली श्रेणियों की अनुमानित आयु है। सातवां क्वेश्चन है आपके सामने, देश में निम्नांकित में से कौन सा भौगोलिक क्षेत्र सबसे प्राचीन है? इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा भारतीय प्रायद्वीपीय पठार। तो देश में कौन सा भौगोलिक क्षेत्र सबसे प्राचीन है? तो यह है आपका भारतीय प्रायद्वीपीय पठार जो कि सबसे प्राचीन है। देखिए दिए गए भौगोलिक क्षेत्रों में भारतीय प्रायद्वीपीय पठार सबसे प्राचीन है। यह गोंडवाना भूमि के अपक्षय एवं अपवाह के कारण बना है। आठवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन रेजिड्यूल पर्वत का उदाहरण है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा अरावली। अरावली अवशिष्ट पर्वत यानी कि रेजिड्यूल माउंटेन का उदाहरण है। तो आप देख सकते हैं यह यहाँ पर आपसे पूछा गया था कि इनमें से कौन सा अवशिष्ट पर्वत है, तो अवशिष्ट पर्वत आपका अरावली है। नौवां क्वेश्चन है आपके सामने, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? इसका सही आंसर ऑप्शन ए है अन्नाईमुडी। अन्नाईमुडी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। देखिए अन्नाईमुडी दक्षिण भारत या प्रायद्वीपीय भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी है। इसकी ऊंचाई दो हज़ार छह सौ पचानवे मीटर है तथा यह केरल में स्थित है। यह चोटी पश्चिमी घाट पर्वत का भाग है। तो इन पॉइंट्स को आपको अच्छे से याद रखना है। दसवां क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सही आंसर ऑप्शन ए है अन्नाईमुडी। ग्यारहवां क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अन्नाईमुडी। बारहवां क्वेश्चन है आपके सामने, नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है। सही आंसर ऑप्शन बी है सतपुड़ा श्रेणियां। ये क्वेश्चन आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और नया भी है। देखिए आपसे यहाँ पर पूछा गया है नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य क्या स्थित है, तो सतपुड़ा श्रेणियां जो हैं ये आपकी नर्मदा और ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है, इन्हें आपको ध्यान रखना है। देखिए सतपुड़ा श्रेणियों के उत्तरी भाग पर नर्मदा नदी, दक्षिणी भाग पर ताप्ती नदी बहती है, अर्थात सतपुड़ा श्रेणियां दोनों नदियों के मध्य में स्थित है। तेरहवां क्वेश्चन है आपका, उत्तर से शुरू कर दक्षिण की ओर नीचे दी गई पहाड़ियों का सही अनुक्रम कौन सा है? तो आपसे उत्तर से दक्षिण की तरफ इन पहाड़ियों को सही से लगाना है।
तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा। देखिए उत्तर से दक्षिण की तरफ जो पहाड़ियां हैं ये हैं आपकी सबसे पहले नल्ला मलाई पहाड़ियां, देन जवादी पहाड़ियां, नीलगिरी पहाड़ियां और अन्नामलाई पहाड़ियां। ये जो क्रम है ये आपका उत्तर से दक्षिण की तरफ है, तो इस तरीके से आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पर आप और अच्छे से समझ सकते हैं। नल्ला मलाई पहाड़ियाँ आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के मध्य सीमा बनाती हैं। तो आपको याद रखना है नल्ला मलाई पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं, यह आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के मध्य सीमा बनाती हैं। ये पहाड़ियाँ कृष्णा और पेनरू नदी के मध्य स्थित हैं। जवादी पहाड़ियाँ तमिलनाडु राज्य में स्थित हैं। तो जवादी पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं? ये आपकी तमिलनाडु राज्य में हैं। पहाड़ियों की रानी के नाम से विख्यात नीलगिरी पहाड़ियाँ पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट के सम्मेलन स्थल पर अवस्थित हैं। तो नीलगिरी पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं? यह पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के सम्मेलन स्थल पर अवस्थित हैं। अन्नामलाई पहाड़ियाँ केरल एवं तमिलनाडु की सीमा पर अवस्थित हैं। ये चारों पहाड़ियाँ मुख्यतः आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु एवं केरल राज्यों में क्रम से उत्तर से दक्षिण की ओर घटते क्रम में अवस्थित हैं। तो इसे आपको काफी अच्छे से याद रखना है। फोर्टीन क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित उच्चावच आकृतियों पर ध्यान दीजिए। तो देखिए महादेव पर्वत श्रृंखला, मैकाल पर्वत श्रृंखला या छोटा नागपुर पठार और खांसी की पहाड़ियाँ। तो उपरोक्त उच्चावच आकृतियों का पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ते हुए सही क्रम आपको बताना है, पश्चिम से पूर्व की ओर। इसका सही क्रम ऑप्शन ए है, एक दो तीन चार। देखिए सबसे पहले महादेव पर्वत श्रृंखला पश्चिम में, देन मैकाल पर्वत श्रृंखला, देन छोटा नागपुर पठार और खांसी की पहाड़ियां। तो आपका एक दो तीन चार ये सही क्रम हो जाएगा पश्चिम से पूर्व की तरफ। इस प्रकार से आपको इसे याद रखना है। देखिए प्रश्न अनुसार दिए गए उच्चावच आकृतियों का पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ते हुए सही क्रम है महादेव पर्वत श्रृंखला, मैकाल पर्वत श्रृंखला, छोटा नागपुर पर्वत श्रृंखला और खासी की पहाड़ियां। महादेव एवं मैकाल श्रेणियां सतपुड़ा श्रेणी के पूर्वी विस्तार के रूप में स्थित हैं। इनके पूर्व में छोटा नागपुर श्रेणी तथा सबसे पूर्व में खासी की पहाड़ियां मेघालय में स्थित हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित किस पहाड़ी पर पूर्वी घाट पश्चिमी घाट से मिलता है? सही आंसर ऑप्शन सी है, नीलगिरी की पहाड़ी। तो आपको पता होना चाहिए कि नीलगिरी पहाड़ी भारतीय प्रायद्वीप के पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट के मिलन बिंदु पर स्थित है। नीलगिरी पहाड़ी को ब्लू माउंटेन भी कहा जाता है। इसकी सर्वाधिक ऊंची चोटी डोडो बेट्टा लगभग 2637 मीटर ऊंची है। तो आपको याद रखना है नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? डोडो बेट्टा, जो कि 2637 मीटर ऊंची है। इसे आपको ध्यान रखना है।
सोलहवां क्वेश्चन है आपका, डोडो बेट्टा चोटी स्थित है। सही आंसर है ऑप्शन बी नीलगिरी पहाड़ियों में। सत्रहवां क्वेश्चन है आपका, जहां पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलते हैं वहां निम्न में से कौन सी पहाड़ियां अवस्थित हैं? इसका सही आंसर ऑप्शन सी है नीलगिरी की पहाड़ियां। तो नीलगिरी की पहाड़ियां पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के मिलन स्थल पर स्थित हैं। अठारहवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु राज्यों के मिलन स्थल पर स्थित है? सही आंसर ऑप्शन डी है नीलगिरी की पहाड़ियां। देखिए, नीलगिरी पहाड़ियां भारत के दक्षिणी भाग में स्थित एक पर्वतमाला है। यह पर्वतमाला पश्चिमी घाट श्रृंखला का हिस्सा है। ये कर्नाटक, केरल एवं तमिलनाडु राज्यों के मिलन स्थल पर स्थित है। उन्नीसवां क्वेश्चन है आपका, नीलगिरी पर्वतमाला जिस राज्य में स्थित है वह है, तो वह आपका तमिलनाडु है। बीसवां क्वेश्चन है आपका, भारतीय समुद्र शास्त्रियों ने अरब सागर के तल में बंबई से पश्चिम दक्षिण पश्चिम में लगभग 455 किलोमीटर दूर एक नए 1505 मीटर ऊंचे पर्वत की खोज की है। इस पर्वत का क्या नाम रखा गया है? ऑप्शन बी सही आंसर होगा रमन सागर पर्वत। देखिए 1995 का क्वेश्चन है, काफी पुराना क्वेश्चन ये आपका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 21 क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? आपको यहाँ पर बताना है कौन सा कथन सही नहीं है। तो सही आंसर ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए आपका सही नहीं है। तो ऑप्शन ए क्या है? पश्चिमी घाट उत्तरी क्षेत्र में अपेक्षाकृत अधिक ऊंचाई पर है, तो ये कथन यहाँ पर आपका सही नहीं है। जबकि पश्चिमी घाट में अन्नाईमुडी सबसे ऊंची चोटी है, तो ये आपका यहाँ पर सही कथन है। ताप्ती नदी सतपुड़ा के दक्षिण में है, सही कथन है। नर्मदा नदी तथा ताप्ती नदी घाटियां पुरानी रिफ्ट घाटियों घाटियां मानी जाती हैं, ये कथन भी आपका सही है। देखिए तो गलत कथन था आपका कि पश्चिमी घाट उत्तरी क्षेत्र में अपेक्षाकृत अधिक ऊंचाई पर है, तो ये कथन आपका गलत है और आपको यही चुनना था। देखिए फिर सही क्या होगा? पश्चिमी घाट की ऊंचाई उत्तर से दक्षिण बढ़ती जाती है। इसकी सबसे ऊंची चोटी केरल में स्थित अन्नाईमुडी चोटी है जो दक्षिण क्षेत्र में स्थित है। अतः कथन बी आपका सत्य है। ताप्ती नदी सतपुड़ा के दक्षिण में बहती है, इस प्रकार कथन सी भी सत्य है। दो समानांतर भागों के फैलाव से रिफ्ट घाटी या ग्राबेन का निर्माण होता है। ये घाटियां संकरी होती है। नर्मदा, दामोदर एवं ताप्ती नदियां भारतीय रिफ्ट घाटी के उदाहरण हैं। अतः कथन डी भी यहाँ पर आपका सत्य हो जाएगा। तो इन पॉइंट्स को आपको अच्छे से याद रखना है। 22 क्वेश्चन है आपका, भारत की निम्न में से कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक ही राज्य में फैली हुई है? सही आंसर ऑप्शन सी है अजंता। तो अजंता आपका केवल एक ही राज्य में फैली हुई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अजंता श्रेणी महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। इसका विस्तार केवल महाराष्ट्र राज्य में ही है, अन्य का विस्तार एक से अधिक राज्यों में है। तो आप देख सकते हैं अरावली, सतपुड़ा, सह्याद्री, इन सब का विस्तार एक से अधिक राज्यों में है, जबकि अजंता श्रेणी केवल एक राज्य महाराष्ट्र राज्य में ही स्थित है।
23 क्वेश्चन है आपका, महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पश्चिमी घाट क्या कहलाते हैं? सही आंसर ऑप्शन बी होगा, सह्याद्री। तो आपको याद रखना है महाराष्ट्र और कर्नाटक में पश्चिमी घाट सह्याद्री कहलाते हैं। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए पश्चिमी घाट को महाराष्ट्र, गोवा एवं कर्नाटक में सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। 24 क्वेश्चन है आपका, नीचे दिए गए कूट से निम्नलिखित पहाड़ियों का दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ते हुए सही अवस्थित अनुक्रम चुनिए। तो आपको दक्षिण से उत्तर की ओर इन पहाड़ियों को लगाना है। सही आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। सबसे पहले आपका सतमला पहाड़ियां आएंगी जो कि दक्षिण में है, इसके बाद आपका कैमूर पहाड़ियां आएंगी, देन नागा पहाड़ियां और देन पीर पंजाल श्रेणी। तो आप देख सकते हैं दक्षिण से उत्तर की ओर आपको इनका क्रम लगाना है। यहाँ पर आप अच्छे से समझ सकते हैं। देखिए पहाड़ियों का दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ते हुए सही क्रम इस प्रकार है। सतमाला पहाड़ियां आपकी महाराष्ट्र में है, कैमूर पहाड़ियां मध्य प्रदेश से बिहार में है, नागा पहाड़ियां भारत म्यांमार सीमा पर हैं और पीर पंजाल श्रेणी जम्मू कश्मीर से हिमाचल प्रदेश में है। तो इस प्रकार से दक्षिण से उत्तर की ओर इनका क्रम हो जाता है। 25 क्वेश्चन है आपके सामने, कार्डमम पहाड़ियां जिन राज्यों की सीमाओं पर स्थित हैं वह हैं, सही आंसर ऑप्शन सी होगा, केरल एवं तमिलनाडु। कार्डमम पहाड़ियां केरल एवं तमिलनाडु की सीमाओं पर स्थित हैं। देखिए कार्डमम पहाड़ियां दक्षिण भारत में दक्षिणी पश्चिमी घाट के केरल के दक्षिण पूर्वी हिस्से तथा तमिलनाडु के दक्षिण पश्चिमी हिस्से में अवस्थित हैं। 26 क्वेश्चन है, भारत की दक्षिणतम पर्वत श्रेणी है, सही आंसर ऑप्शन सी होगा, कार्डमम। कार्डमम पहाड़ी भारत की दक्षिणतम पर्वत श्रेणी है। यह अन्नामलाई पहाड़ी के दक्षिण में स्थित है। यहाँ पर इलायची का अत्यधिक उत्पादन होता है जिसके कारण इन्हें इलायची पहाड़ियां भी कहा जाता है। देखिए 27 क्वेश्चन है आपके सामने, सेवराय पहाड़ियां कहाँ अवस्थित हैं? सही आंसर ऑप्शन डी होगा, तमिलनाडु। समुद्र तल से 4000 से 5000 फीट ऊंचे पठार से संलग्न सेवराय पहाड़ियां तमिलनाडु के सलेम के पास अवस्थित हैं। 28 क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन महाराष्ट्र में नहीं स्थित है? सही आंसर ऑप्शन सी है, मांडव पहाड़ियां। तो मांडव पहाड़ियां आपकी महाराष्ट्र में स्थित नहीं हैं। देखिए बालाघाट श्रेणी, हरिश्चंद्र श्रेणी तथा सतमाला पहाड़ियां महाराष्ट्र में फैली हैं, जबकि मांडव पहाड़ियां गुजरात राज्य में स्थित हैं। इस, इस तरीके से आपको इन्हें याद रखना है। 29 क्वेश्चन है, कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ये चीज आपको बतानी है। ऑप्शन बी सही है यहाँ पर। मांडव पहाड़ियां आपको पता है महाराष्ट्र में नहीं है, ये कहाँ पर है? आपकी गुजरात में है, अभी हमने देखा था। जबकि गड़जात पहाड़ियां ओडिशा में है, नल्ला मलाई पहाड़ियां आंध्र प्रदेश में है, सेवराई पहाड़ियां तमिलनाडु में है। इन्हें आपको याद कर लेना है और आपको ध्यान देना है कि कौन सा सही नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। थर्टी क्वेश्चन है आपका, एक तरफ पहाड़ियां दूसरी तरफ क्षेत्र दिए गए हैं, आपको इनका मिलान करना है। कार्डमम पहाड़ियां, कैमूर पहाड़ियां, महादेव पहाड़ियां, मिकिर पहाड़ियां, ये सब कहाँ पर है? देखिए यहाँ पर आपका देखिए आपको बताना है उपयुक्त युग्मों में से कौन से सही सुमेलित हैं। कार्डमम पहाड़ियां क्या कोरोमंडल तट पर हैं? कैमूर पहाड़ियां क्या कोंकण तट पर हैं? महादेव पहाड़ियां मध्य भारत में हैं, मिकिर पहाड़ियां पूर्वोत्तर भारत में हैं। आपको बताना है कौन सा इनमें से सही सुमेलित है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। तीन और चार यहाँ पर सही सुमेलित है। महादेव पहाड़ियां आपकी मध्य भारत में है और मिकिर पहाड़ियां पूर्वोत्तर भारत में है। तो यही दो आपके यहाँ पर सिर्फ सही हैं। देखिए यहाँ पर आप अच्छे से देख सकते हैं। कार्डमम पहाड़ियां केरल के दक्षिण पूर्व तथा तमिलनाडु के दक्षिण पश्चिम भागों के बीच में स्थित है, जबकि कोरोमंडल तट भारत की दक्षिण पूर्वी तटरेखा को दिया गया नाम है। कैमूर पहाड़ियां मध्य प्रदेश से बिहार तक विस्तृत हैं, जबकि कोंकण तट भारत के दक्षिण पश्चिम तट महाराष्ट्र व गोवा रेखा को दिया गया नाम है। महादेव पहाड़ियां मध्य भारत के मध्य प्रदेश में है और मिकिर पहाड़ियां पूर्वोत्तर भारत के असम में है। इन्हें आपको ध्यान रखना है। थर्टी वन क्वेश्चन है आपका, महादेव पहाड़ियां भाग हैं। महादेव पहाड़ियां किसका भाग है? तो सही आंसर ऑप्शन ए है सतपुड़ा। महादेव पहाड़ियां सतपुड़ा पर्वत श्रेणी का विस्तार है, इन्हें आपको ध्यान रखना है। थर्टी टू क्वेश्चन है आपका, धूपगढ़ चोटी स्थित है। सही आंसर ऑप्शन ए होगा सतपुड़ा रेंज में। धूपगढ़ चोटी आपकी सतपुड़ा रेंज में स्थित है। देखिए धूपगढ़ चोटी की ऊंचाई तेरह सौ पचास मीटर है, जो सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है। यह पंचमढ़ी में स्थित है। थर्टी थ्री क्वेश्चन है राम, देखिए ये डिलीट क्वेश्चन है, चलिए आगे बढ़ते हैं। थर्टी फोर क्वेश्चन है आपका, पारसनाथ पहाड़ी की ऊंचाई क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा तेरह सौ पैंसठ मीटर। पारसनाथ पहाड़ी झारखंड राज्य के गिरिडीह जिले में स्थित है। इसकी ऊंचाई लगभग तेरह सौ पैंसठ मीटर है। इसके शिखर पर शिखरजी जैन मंदिर स्थित है। यह पहाड़ी छोटा नागपुर पठार के पूर्वी छोर पर स्थित है। यह झारखंड राज्य की सर्वोच्च चोटी है। इसका नाम जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ के नाम पर रखा गया है। थर्टी फाइव क्वेश्चन है आपका, नीचे आपको दो सूचियां दी गई हैं, एक तरफ पहाड़ियां और दूसरी तरफ राज्य दिए गए हैं, तो आपको इनका मिलान करना है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं सही आंसर आपका ऑप्शन ए होगा और डायरेक्ट हम सही मिलान देखते हैं। देखिए गारो पहाड़ियां आपकी मेघालय में है, मिरी पहाड़ियां अरुणाचल प्रदेश, कोल्लई मलाई ये तमिलनाडु में है और डालवा ये आपकी झारखंड में है। इन्हें आपको डायरेक्टली याद कर लेना है। थर्टी सिक्स क्वेश्चन है, पश्चिमी घाट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह एक भ्रंशोत पर्वत है, इसका पूर्वी ढाल क्रम से नीचा होता हुआ पठार है, इसका उत्तरी खंड लावा बेसाल्ट से आच्छादित है यानी कि कवर होता है। सही आंसर ऑप्शन डी है। यहाँ पर एक दो तीन सभी कथन यहाँ पर सही दिए गए हैं, ठीक है, तो इन्हें आपको ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं। पश्चिमी घाट का विस्तार पश्चिमी सागर तट के समानांतर लगभग 1500 किलोमीटर की लंबाई में उत्तर में तापी के मुहाने से दक्षिण में कुमारी अंतरीप तक पाया जाता है। ये भ्रंशोत ब्लॉक पर्वत है जिनका निर्माण स्थल के एक खंड के अरब सागर में अपसंवलन के कारण हुआ। इसका पश्चिमी ढाल तीव्र एवं खड़ा, जबकि पूर्वी ढाल मंद एवं सीढ़ी नुमा या क्रम से नीचा होता हुआ पठार है। 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक पश्चिमी घाट मुख्यतः बेसाल्ट सैलो से एवं गोवा से दक्षिण ग्रेनाइट और नाइस सैलो से निर्मित है। 37 क्वेश्चन है आपका, कोडाई कनाल। कोडाई कनाल किस पहाड़ी में स्थित है? सही आंसर ऑप्शन सी है पालनी। कोडाई कनाल तमिलनाडु के डिंडीगुल जिले में पालनी पहाड़ियों में अवस्थित है। 38 क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सी पहाड़ियां राजस्थान में विंध्यन पर्वत श्रेणियों का विस्तार है? सही आंसर ऑप्शन ए होगा मुकंदरा पहाड़ियां। मुकंदरा पहाड़ियां राजस्थान में विंध्यन पर्वत श्रेणियों का विस्तार है। देखिए मुकंदरा पहाड़ियां कोटा व झालवाड़ा के बीच अवस्थित है। 39 क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी पर्वतीय चोटी पूर्वी घाट में अवस्थित नहीं है? सही आंसर ऑप्शन बी होगा सले, सलहेर। सलहेर आपका पूर्वी घाट में अवस्थित नहीं है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। पूर्वी घाट पर्वत का विस्तार भारत की मुख्य भूमि के पूर्वी तट के समानांतर ओडिशा से तमिलनाडु तक है। पूर्वी घाट के प्रमुख पर्वत चोटियों में मलयगिरी, महेंद्रगिरी, गलीकोंडा आंध्र प्रदेश में, सिंकराम गट्टा ओडिशा में, मार्दुगुला कोंडा आंध्र प्रदेश में आते हैं। सलहेर चोटी महाराष्ट्र में स्थित है। यह पश्चिमी घाट पर्वत की चोटी है। इसकी ऊंचाई पंद्रह सौ सड़सठ मीटर है। चालीसवां क्वेश्चन है आपके सामने, एक तरफ राज्य और सबसे ऊंची चोटी दूसरी तरफ दी गई है, आपको इनका मिलान करना है। तो फ्रेंड्स सही आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन सी है। चलिए इन्हें डायरेक्टली देखते हैं, तो यहाँ पर आप इन्हें याद कर सकते हैं। केरल की सबसे ऊंची चोटी अन्नाईमुडी, नागालैंड की सारामती, उत्तराखंड की नंदा देवी, तमिलनाडु की दो दो बेट्टा है। तो इन्हें आप याद कर लेना। 41 क्वेश्चन है आपके सामने, मध्य भारत में स्थित पहाड़ियों का पश्चिम से पूर्व निम्नलिखित में से कौन सा एक सही क्रम है? सही आंसर ऑप्शन बी है सतपुड़ा, महादेव, मैकाल और छोटा नागपुर। देखिए मध्य भारत में स्थित पहाड़ियों का पश्चिम से पूर्व का सही क्रम निम्नलिखित है, सतपुड़ा, महादेव, मैकाल और छोटा नागपुर। 42 क्वेश्चन है आपके सामने, सतपुड़ा क्षेत्र में स्थित श्रेणियों में से पश्चिम से पूर्व की ओर उनकी स्थिति को दर्शाने वाला निम्न में से कौन सा क्रम सही है? सही आंसर आपका ऑप्शन ए होगा, बड़वानी की पहाड़ियां, महादेव श्रेणी और मैकाल श्रेणी। तो इन्हें आपको ध्यान रखना है। 43 क्वेश्चन है आपका, कन्याकुमारी से सटी पहाड़ियां कौन सी हैं? सही आंसर आपका ऑप्शन सी होगा, कार्डमम पहाड़ियां कन्याकुमारी से सटी पहाड़ियां हैं।
इसके अलावा 44 क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किस पहाड़ी पर चाय बागान नहीं है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा गिरनार। तो गिरनार पहाड़ी पर चाय बागान नहीं है, इन्हें आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है आपका, देखिए फ्रेंड्स, तो आपके दक्षिण भारत की जो चोटियां थी उनमें 44 टोटल क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए थे। अभी आपका नेक्स्ट टॉपिक होगा पर्वत चोटियां। तो अभी आपकी काफ़ी सारी पर्वत चोटियां बची हुई हैं, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस भी हम ज़रूर देखेंगे, लेकिन इन्हें हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। आई होप कि आपको आज की क्लास पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, ये आपके Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास है, आपको इन्हें रेगुलर फॉलो करना है, डेली देखना है। देखिए इसके अलावा आपकी पॉलिटी के घटना चक्र की भी क्लासेस चल रही हैं, तो आप उन्हें भी कवर कर सकते हैं। ज्योग्राफी आपकी यहाँ पर कवर हो जाएगी। ये दोनों ही सब्जेक्ट आपके Exam के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं जो आपसे पूछे जाते हैं, लगातार पूछे जाते हैं, इसीलिए आप इनके घटना चक्र को काफ़ी अच्छे से कवर करें। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much friends for watching the class. Keep watching, please like, share and subscribe. Thank you.